गुजरात के केवडिया में केंद्रीय सतर्कता आयोग और सीबीआई का संयुक्त सम्मेलन चल रहा है। सम्मेलन को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा, भ्रष्टाचार चाहे छोटा हो या बड़ा, वो किसी न किसी के हक को मारता है। उन्होंने कहा कि भ्रष्टाचार से राष्ट्र की प्रगति में बाधा पहुंचती है। ऐसे में जांच एजेंसियों की मुख्य भूमिका बहुत महत्वपूर्ण हो जाती है। प्रधानमंत्री ने कहा कि सुराज तभी संभव है जब सबको न्याय मिले। सम्मेलन में लोकपाल के अध्यक्ष जस्टिस पिनाकी चन्द्र घोष, सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर सुरेश एन पटेल और सीबीआई के निदेशक सुबोध कुमार जायसवाल सहित कई विभागों के वरिष्ठ अधिकारी हिस्सा ले रहे हैं।
करप्शन से जुड़ी नई चुनौतियों के सार्थक समाधान तलाशने के लिए आप सब सरदार वल्लभ भाई पटेल के सानिध्य में महामंथन के लिए जुटे हैं। सरदार पटेल ने हमेशा गवर्नेंस को भारत के विकास का, जन सरोकार का, जनहित का आधार बनाने को सर्वोच्च प्राथमिकता दी थी। आज हम भारत की आजादी का अमृत महोत्सव मना रहे हैं। आने वाले 25 वर्ष यानी इस अमृत काल में आत्मनिर्भर भारत के विराट संकल्पों की सिद्धि की तरफ देश बढ़ रहा है। आज हम गुड गवर्नेंस को एक प्रकार से good governance, pro people, proactive governance को सशक्त करने में जुटे हैं। ऐसे समय में आप सभी साथियों की कर्मण्यता, कर्मशीलता सरदार साहब के आदर्शों को मजबूत करने वाली है। साथियों, हमारे यहां शास्त्रों में कहा गया है, न्यायमूलम सुराज्यम स्यात्, यानी सुराज्य तभी संभव है जब सभी को न्याय मिले। भ्रष्टाचार, करप्शन छोटा हो या बड़ा, वो किसी न किसी का हक छीनता ही है। ये देश के सामान्य नागरिक को उसके अधिकारों से वंचित करता है, राष्ट्र की प्रगति में बाधक होता है और एक राष्ट्र के रूप में हमारी सामूहिक शक्ति को भी प्रभावित करता है। आप सभी साथियों पर, जिन संस्थानों से आपका संबंध है उन पर, करप्शन रूपी अन्याय को खत्म करने की बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। आज आपको सरदार पटेल जी की छत्रछाया में और माता नर्मदा के तट पे अपने संकल्प को फिर दोहराना है। देश के प्रति अपने दायित्वों के एहसास को नई ऊर्जा से भरना है। साथियों, बीते छह सात सालों के निरंतर प्रयासों से हम देश में एक विश्वास कायम करने में सफल हुए हैं कि बढ़ते हुए करप्शन को रोकना संभव है। आज देश को ये विश्वास हुआ है कि बिना कुछ लेन देन के, बिना बिचौलिए के भी सरकारी योजनाओं का लाभ मिल सकता है। और आज देश को ये भी विश्वास हुआ है कि देश को धोखा देने वाले, गरीब को लूटने वाले कितने भी ताकतवर क्यों ना हो, देश और दुनिया में कहीं भी हो, अब उन पर रहम नहीं किया जाता, सरकार उनको छोड़ती नहीं है।